अब हम लोग इस सेशन में जिस प्रॉल्म के उपर बात कर रहे हैं वह हमारा इलेक्रिक पोटेंशल से रिलेटेड है और यह भी थोड़ा सा ट्रिकी प्रॉल्म है तो देखते हैं यहां पे कि दो पॉइंट चार्ज है ब्लस फूर ॉर क्रॉक्लम कमा दम इल उनके सेपरेशन इन्हीं होगी is points पे electric potential की value 0 होगी गल्ती क्या होती है कि students किवल एक ही point के value निकाल के आ जाते हैं तो वो एक गल्ती हो जाती है तो इस गल्ती को आपको avoid करना है दो different point पे electric potential की value 0 होगी on the line joining the two charges of plus 4 microcolum and minus 6 microcolum अब देखते हैं वो दोनों point कौन कौन से होंगे तो देखते हैं अभी यहां पे तो एक point तो हमने in between ने लिया plus 4 and minus 6 microcolum के बीचे point A है जिसकी distance यहां से x ले ली गई है तो यहां से obvious सी बात है 20 minus x होगी इस point पे potential की value 0 है तो यहां पे हम लोग क्या करेंगे दोनों charge की electric potential निकाल करके उसकी value 0 की कुल कर देंगे from the principle of superposition तो इस charge की potential क्या होगी ए पे तो k 4 microcolum divided by x v equal to k q by r से right तो हम लोग वहां से v equal to k q by r this one is the electric potential due to the point charge q at the distance r उस concept के according मैंने लिख दिया मैंने microcolum में इसलिए रखा क्योंकि दूसरा वाला भी चार्ड जीदे microcolum में रखेंगे तो microcolum microcolum एक दूसरे को बात में जा करके खतम कर देगा right तो microcolum को कुलम में करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि unit तो मैंने दोनों के लिए एक ही जैसा रखा है तो के 4 microcolum by x इसकी potential हो गई ए पर माइनस 6 वाले की कितनी होगी माइनस 6 microcolum की तो के माइनस 6 microcolum divided by 20 माइनस x अब दोनों को एलजेवरिकली एड़ कर दी गई है और उसको माइक्रो कुलम होगा इस साइड माइक्रो कुलम होगा तो सिंपल सी बात है एक क्विस्टन आपके पास आजाएगा फॉर बाइए एक सिक्स बाइट वाइट सेंटिमीटर इसका मतलब एक पॉइंट ए होगा जो कि जहां पे एलेक्रिक पॉटेंशल के वैलिव जीरो होगी जोकि प्लस फोर माइक्रो कुलम से एड सेंटिमीटर पे होगा इन बिट्मिन दीस तू चार्जेज अग्ला देखिए अगला वाला पॉइंट जहां पे एलेक्रिक पोटेंशल के वैली जीरो होगी वह वह पॉइंट कम होगी उस साइड में होगी इस साइड मेने ले लिया पॉइंट भी पे इसकी डिस्टन स x से प्लस फोर्स से माइनस सिक्स से कितनी होगी 20 प्लस एक्स अब इस पॉइंट पुटेंशल लिग देते हैं तो इसको आप simplified कर लीजे, simplify करेंगे तो you'll get x equal to 40 cm, right, इसको उसी तरीके से इस वाले टरम को RHS में लेके जाएंगे, के के दोनों साइट cancel out हो जाएगा, microcolumn LHS में होगा, RHS में होगा, वो भी खतम हो जाएगा, तो equation हमारे पास राजएगा, 4 by x equal to 6 by 20 plus x, इसको simplify कीज़े, get the value of x equal to 40 cm, तो गलती इसमें generally क्या हो जाते हैं, केवल जादा तर इस्ट्रेंट्स जो हैं, केवल यह वाला result का लिख करके आ जाते हैं, नॉर्मल यह two marks का question आता है, तो you'll get one mark, यदि आप एक part करते हैं, तो आपको दो different points मिलेगा, जहां पे electric potential की value 0 होगी, magnitude same रही, assign, opposite रहा तो केवल एक ही point मिलना है, और वो point होगा in between, एक जैसे plus q charge है, दूसरा minus q charge है, तो electric potential की value 0 होगी, केवल एक ही point पे, between, midway पे, तो इस बात को दियान में रखना है, लेकिन एक charge plus q1 है, दूसरा minus q2 है, तो उस किसमें दो different points आपको मिलेंगे, along the line joining the two charges, जहां पर electric potential की value 0 होगी, पहला point तो मिलेगा आपका in between the point charges, दूसरा कहां भी मिलेगा, दूसरा मिलेगा, जिस charge की magnitude कम है, उस side भी मिलेगा आपको, तो इस तरीके से मैंने आपके सामने ये problem discuss किया है, concept को दियान में रखना है, अब हम लोग बात करेंगे, और discuss करें अगले session में कुछ और problem के साथ,